नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सकें, जान सकें। आज दिनांक है 25 जनवरी सन 2024, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। पौष मास है, शुक्ल पक्ष है, शिशिर ऋतु है, तिथि पूर्णिमा है और आज का वार है गुरुवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो पुख्य नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात्रि रहेगा। तो आज गुरु पुख्य योग है और योग आज के दिन का प्रीति है और योग की दृष्टि से बहुत ही सुंदर दिन है। आज जो भी काम करेंगे उसमें सफलता मिल जाएगी। अच्छे अच्छे कार्य कीजिए, कोई फॉर्म भरना है, कोई रिश्ते की बात चलानी है, कोई बिजनेस डील करनी है, उसके लिए बहुत अच्छा दिन है। किसी से कोई मनमुटाव है, झगड़ा चल रहा था तो आज जाके आप बात भी कर सकते हैं। करण वृष्टि है सुबह दस बज के छत्तीस मिनट तक, आगे भवकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह सात बज के पंद्रह मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के तीन मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर एक बज के तीस मिनट से तीन बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के सत्रह मिनट से दोपहर एक बजे के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। यह है सुबह दस बज के इक्यावन मिनट, ग्यारह बज के चौंतीस मिनट, फिर दोपहर बाद तीन बज के दस मिनट और तीन बज के तिरपन मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों दक्षिण दिशा में, तो पहली कोशिश तो यही कि दक्षिण दिशा की यात्रा को हम टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, आज ही अनिवार्य यात्रा इस दिशा में करनी है, तो फिर इसका परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, दक्षिण की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा दही जीरा खाइए और पांच कदम पीछे चलिए। और इस पूरी प्रक्रिया के दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट या भगवान श्री राम का ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें और फिर ये यात्रा करें, तो बहुत ही सुंदर यात्रा रहेगी, मंगलमय रहेगी, कार्य सिद्ध होंगे और दिशाशूल आपको नहीं लगेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह ग्यारह बज के तीस मिनट से दोपहर एक बज के तीस मिनट तक, फिर शाम पाँच बजे से लेकर रात्रि नौ बजे तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज़्यादा शुभ है, योग कारक है। तो जो भी अच्छे एफर्ट्स करने इस दौरान कीजिए ताकि आप बहुत जल्दी जल्दी अपने कार्य संपन्न कर सकें। आज की चंद्र राशि दर्शकों कर्क है, यानी चंद्रमा अपनी स्व राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को भावनात्मक उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। वहीं वृष राशि वाले अपनी माता और बहन से पाएंगे आशीर्वाद और सपोर्ट। और मिथुन राशि वाले आज अपने मधुर व्यवहार के कारण जाने जाएंगे। और कर्क राशि वाले अति भावुकता पर नियंत्रण रखें, आप अपने आप को सॉफ्ट टारगेट ना दर्शाएं। वहीं सिंह राशि वाले ये ध्यान रखें कि आज ऐशो आराम में बहुत ज़्यादा खर्चा ना हो जाए आपका। वहीं कन्या राशि वालों की कोई मनोकामना अचानक से पूरी होती हुई दिखेगी। वहीं तुला राशि वाले ऐसे लोग जो राजनीति या जनसेवा से जुड़े हैं, उनके लिए योग कारक दिन है। वृश्चिक राशि वाले भाग्य से पाएंगे एक ठोस और नई शुरुआत। वहीं धनु राशि वाले हृदय से संबंधित समस्याओं और यूरिन इन्फेक्शन के प्रति थोड़े से सावधान रहें।
मकर राशि वाले साझेदारी के कार्यों में लाभान्वित होते हुए दिखेंगे। वहीं कुंभ राशि वाले ध्यान रखें कि आज ससुराल वालों से कोई विवाद ना हो जाए। मीन राशि वाले आज बहुत ही समझदारी से कोई महत्वपूर्ण मसला सुलझा लेंगे। दर्शकों, आज की ज्ञान चर्चा में हम समझते हैं वारों में करणीय कार्यों को, यानी कौन से वार में कौन से कार्य करते हैं तो सफलता के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। जैसे कि रविवार के दिन उत्सव, वाहन क्रय विक्रय, गौ माता लेना, गो सेवा, औषधि शुरू करना, स्वर्ण, तांबा या दुकान ऑफिस संबंधित सामान खरीदना चाहिए। ऐसे ही सोमवार के दिन मोती या शंख या पुष्प, भोजन संबंधित सामग्री, पेड़ पौधे, जल, दूध और यज्ञ में प्रयोग होने वाली सामग्री जैसे कि कपूर, ये सब चीज़ें खरीदनी चाहिए। डांस क्लास या चित्रकारी की क्लास भी शुरू सोमवार से करनी चाहिए। ऐसे ही मंगलवार के दिन अग्नि संबंधित सामान, लाठी, केमिकल्स, मिनरल्स, लाल वस्तुएं, गुड़, चीनी, ये सब चीज़ें खरीदनी चाहिए। और स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई चीज़ें वो आप खरीद सकते हैं और कोई अकादमी ज्वाइन करनी है स्पोर्ट्स की, वो भी मंगलवार से करनी चाहिए। ऐसे बुधवार के दिन विद्या आरंभ करना, किताबें खरीदना, स्टेशनरी, लेखन आरंभ करना, नौकरी आरंभ करना, कोई जिम ज्वाइन करना, मित्रों से मिलना, घूमने फिरने जाना, किसी प्रकार की क्राफ्ट या डिजाइनिंग सीखने का कार्य शुरू करना चाहिए। ऐसे ही गुरुवार के दिन आप कोई धार्मिक कार्य कर सकते हैं, विद्या अध्ययन शुरू कर सकते हैं, गुरु सेवा, मंत्र दीक्षा, वस्त्र लेना, घर के सामान लेना, औषधि, आभूषण लेना, गार्डन लगाना जैसे काम कर सकते हैं। शुक्रवार के दिन बेड खरीदना, संगीत सीखना, इंटीरियर के सामान लेना, उत्सव, भूमि व्यापार और गौमाता, सुगंधित सामान लेना, वाहन लेना, रचनात्मक कार्य सीखना, रत्न आदि लेना और मनोरंजन करना जैसे कार्य करने चाहिए। ऐसे शनिवार के दिन लोहा, लकड़ी, पत्थर, पीतल ये सब चीज़ें लेना, नौकर रखना, इंटरव्यू लेना, वाहन क्रय करना, गृह प्रवेश करना, तुलादान करना, ऊनी वस्त्र कंबल दान करना, भोजन दान करना, ये सब कर्म शनिवार के दिन करने चाहिए। तो दर्शकों, ये थे वार के अनुसार वो काम जो आप करते हैं तो पुण्य लाभ भी होता है और सफलता भी मिलती है। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो सभी प्रकार की आपकी समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से कर देते हैं और जिन्हें करके असफलता को बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर आप दृढ़ता से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आप सभी आज भगवान शिव जी पर केसर चंदन के इत्र से अभिषेक करके भगवान को वस्त्र और नारियल भेंट करें। साथ ही आज किसी साधु संत के आश्रम में जाकर यथासंभव भोजन आदि की सेवा और मंदिरों में धार्मिक पुस्तकें और आसन, ये सब वस्तुएं बंटवाने से आपका आने वाला वर्ष बहुत ही सुंदर और योग कारक बीतेगा, इसमें कोई भी संदेह नहीं। ऐसे दर्शकों, जीवन में जब सब ओर से संकट आते दिखें और लगे कि जीवन में अब कहीं से भी कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, जहां देखो विरोधी और निंदक ही नजर आ रहे हैं, तो समझ जाइए कि विपरीत ग्रह दशा है, आपकी वास्तु भी विपरीत है और इष्ट कृपा, कुलदेवी, पितृदेवी देवताओं की कृपा भी बिल्कुल विपरीत हो चली है। ऐसी स्थिति आने पर सब कुछ भूल कर महादेव भोलेनाथ की शरण लेनी चाहिए।
इसके लिए ब्रह्म मुहूर्त में उठिए और निकटतम जो भी शिव मंदिर हो वहाँ जाइए। वहाँ साफ सफाई के कार्य को पूरी निष्ठा से, पूरी सेवा भाव से कीजिए। फिर जल, कच्चा दूध ये शिवलिंग पर अर्पित करें और फिर महादेव पर त्रिदल बिल्व पत्र अर्पित करें और चंदन घिसकर उनके त्रिपुंड तिलक लगाएं और स्वयं के ललाट पे भी बचे हुए चंदन से त्रिपुंड बनाएं। फिर नित्य आर्त भाव से पूर्णतः शरणागत होकर इस महासिद्ध मंत्र का 30-35 मिनट या कम से कम 40 मिनट बिना गिने ध्यान लगाकर मन ही मन जप करें। मंत्र पहले ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है: ओम महेशाय त्रिनेत्राय नमस्ते शूलपाणये प्रणते क्लेशनाशाय महादेवाय ते नमः। ओम महेशाय त्रिनेत्राय नमस्ते शूलपाणये प्रणते क्लेशनाशाय महादेवाय ते नमः। ये मंत्र आप करेंगे तो आपको किसी अन्य उपाय की आवश्यकता जीवन में नहीं पड़ेगी। स्वयं महादेव आपके बिगड़े हुए भाग्य को संवारेंगे। इस संबंध में तुलसी बाबा कहते हैं कि भावी हूँ मेटी सकई त्रिपुरारी। तो ये जो भाव है ना कि जिस त्रिपुरारी के सामने हमने बोल दिया है, जो हमारे भविष्य को बना सकते हैं और बिगड़ी को सुधार सकते हैं, ये भाव आपका बना रहेगा तो अटूट विश्वास के साथ कुछ दिन, हफ्ते, महीने आप बीतेंगे और जीवन में चमत्कार निश्चित रूप से घटित होंगे। ऐसे दर्शकों, बहुत से लोग जो आर्थिक रूप से बुरी तरह से टूट चुके हैं, हर ओर से काम धंधे में लगातार नुकसान उठा रहे हैं, उनको चाहिए कि भगवान श्री राम के एक विशेष मंत्र का सविधि अनुष्ठान पूरा करें, जो कि इतना सटीक है कि अगर किसी ने पूरा विधि विधान से कर लिया तो उसकी आर्थिक स्थिति को ठीक होने से कोई भी नहीं रोक सकता। इसके लिए आपको करना सिर्फ ये है कि सबसे पहले गणेश जी का पंचोपचार से पूजन करें और फिर सीताराम जी का पंचोपचार से पूजन करें और अपनी पीड़ा समस्या उनको बोलकर आर्थिक स्थिति सुधारने और समस्याओं के अंत का निवेदन करें और फिर नित्य 40 मिनट इस महामंत्र का जाप बिना गिने आप करते रहें। 2 महीने कम से कम कीजिएगा, ध्यान से कीजिएगा, गिनना नहीं है, मन लगाना है। पूरी तरीके से आपके जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन निश्चित रूप से आएगा। जो मंत्र जाप करना वो इस प्रकार है: ओम आपदाम पहरतारम दातारम सर्व संपदाम लोकाभिरामम श्रीरामम भूयो भूयो नमाम्यहम। फिर से समझते हैं, ओम आपदाम पहरतारम दातारम सर्व संपदाम लोकाभिरामम श्रीरामम भूयो भूयो नमाम्यहम। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं और मनोकामनाएं आपकी पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक हितेश लालवानी जी की। 27 मई 1988 का जन्म है, सुबह छः बज के सत्ताईस मिनट, अजमेर। व्यापार काम धंधा कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, ये इनका प्रश्न है, तो उपाय पूछ रहे हैं। देखिए हितेश जी, आपके वर्तमान महादशा अनुकूल नहीं है। सन 2016 से शुरू हुई है ये जो दशा है, अभी 2024 मिड तक आपके लिए अच्छी नहीं रहेगी। तब तक आपको धैर्य धारण करना चाहिए। जो चल रहा है उसको देखते रहिए। कुंडली में इसके अलावा कोई बहुत बड़ा दोष है नहीं, यानी प्लेनेटरी पोजीशंस बहुत अच्छी है, सिर्फ समय खराब है। तो एक बार समय अनुकूल आते ही आप परेशानियों से बाहर आने लगेंगे। अभी बचा हुआ जो प्रतिकूल समय है वो बिल्कुल अच्छे से बीते, शांति से बीते। इसके लिए आप भगवान शिव जी के मंदिर में दोनों टाइम जाइए और ब्रह्म मुहूर्त में और शाम गोधूली वेला के बाद और ग्यारह ग्यारह माला नमः शिवाय की वहीं बैठ के कीजिए। कुछ दिन करेंगे, समस्याओं में आपको निदान मिलने लगेंगे। आज की दूसरी पत्रिका ये हनुमानगढ़ से सुरेंद्र सिंह जी की। तीन नवंबर 1999 का जन्म है, सुबह छः बज के बत्तीस मिनट, हनुमानगढ़। करियर किस फील्ड में बनेगा, इनका प्रश्न है। देखिए सुरेंद्र जी, आपका बैंकिंग और फाइनेंस में आपका करियर बनना चाहिए। इसके अलावा आप एनजीओ से संबंधित क्षेत्र से यानी समाज सेवा से जुड़कर भी अपना करियर बना सकते हैं। आप यदि अपना स्वयं का व्यवसाय करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा रहेगा कि दूध, पानी, केमिकल्स या कपड़े से संबंधित कार्य आपके लिए बहुत ही उचित रहेंगे। उत्तम फल प्राप्ति के लिए, सफल होने के लिए शनि के सात गुना जाप अवश्य करवाएं। साथ ही शनिवार के दिन दोपहर डेढ़ से ढाई बजे के बीच नीम, पीपल, बरगद के पौधे लगाइए। आज की तीसरी पत्रिका है हमारी दर्शक दीपाली जी की। 22 जुलाई उन्नीस सौ बानवे का इनका जन्म है, शाम छः बजे उदयपुर। विवाह का योग कब है, ये इनका प्रश्न है। दीपाली जी, आपके विवाह भाव में केतु विराजित है और सप्तम का अधिपति बुध अष्टम भाव में वक्री अवस्था में है। ऐसी अवस्था में विवाह में अड़चन भी आती है और विलंब भी होते हैं। आप बुध और गुरु के जप करवाइए और नित्य माता दुर्गा का नाम स्मरण अधिक से अधिक कीजिए। आपके अक्टूबर सन 2024 से अक्टूबर 2025 के मध्य विवाह हो जाएगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि बताए उपायों को आप सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा से करेंगे और पूरा पूरा आपको इसका लाभ होगा। और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया है, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे अपने जीवन को आप शिवमय, सत्यमय और आनंदमय बनाएंगे। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।